किसान भाई, कद्दू वर्ग की जब भी हम फसल लगाते हैं तो सबसे बड़ी समस्या एक आती है उसमें fruit fly की। तो fruit fly को कंट्रोल करने का सबसे जो अच्छा साधन है वो है जैविक नियंत्रण। और जैविक नियंत्रण दोस्तों हम जो है fruit fly trap का इस्तेमाल इसमें करते हैं। एक fruit fly trap का इस्तेमाल कर सकते हैं, एक आप लाइट trap का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो जिसमें हमने जो है हमारे तरबूज की फसल पर जो सीड की सागर किंग वैरायटी हमने अपने खेत पर लगाई हुई थी, उसमें हमने fruit fly trap का इस्तेमाल किया है दो दिन पहले, जो कि मैं आज इस वीडियो में बताऊँगा आपको कि वो fruit fly trap जो हमने इंस्टॉल की थी वो क्या वाकई में काम कर रही है क्या फिर नहीं कर रही है। किसान भाई, प्रकृति का एक नियम है जो कि हम होली के त्यौहार से ही जानते हैं कि जब आप प्यार देते हैं तो प्यार पाते भी हैं। दोस्तों, आप जितना प्यार इस चैनल पर देंगे मैं उतना ही प्यार आपको दूंगा, वो भी जानकारी के रूप में। आपको नई नई जानकारियाँ इस चैनल पर मिलते रहेंगी Kheti किसानी संबंधी, और उन जानकारियों को पाके आप अपनी फार्मिंग को, अपनी Kheti को बड़े आसानी से कर सकते हैं। दोस्तों, मैं आपके जैसा ही एक नॉर्मल किसान हूं जो कि पिछले सात आठ सालों से सब्जियों की Kheti कर रहा हूं। तो सात आठ सालों में मैंने काफ़ी प्रकार की फसलें अपने खेत पर लगाई हैं और उनका प्रॉफिट और उनका लॉस मुझे मालूम है और मैं क्या समस्याएं आती हैं वो भी मुझे मालूम है। इसलिए जो मैंने पहले गलतियां कर चुकी हैं या फिर जो मेरे से गलतियां हो गई और जिनकी मैंने जानकारी के अभाव पर मैंने उसमें नुकसान उठाया है, मैं उससे आपको सतर्क कर सकता हूं, यदि आप नए किसान हैं तो भी और आप नए पुराने किसान हैं तो भी। दोस्तों, ज़िंदगी का एक ही नियम है, जो सीखता है वही चलता है, जो सीखना बंद तो चलना बंद। इसलिए आपको चलना है, और चलना तो क्या, मैं तो कहता हूँ आपको दौड़ना है अपने जीवन पर। तो दौड़ते रहने के लिए आपको जीवन भर सीखना पड़ेगा। जीवन ही सीखने का नाम है। जिस दिन आपने सीखना बंद कर दिया, समझ लो आपकी जो ज़िंदगी है वहीं की वहीं थम जाती है। चलिए वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। मैं हूँ राकेश साहू, आप देख रहे हैं Agroजीवन बातें किसान की। जैसा कि मैंने पिछले वीडियो में आपको बताया था कि जब भी हम fruit fly trap या किसी भी फेरोमेन ट्रेप का या फिर स्टिकी trap का जब इस्तेमाल करें तो सबसे पहले एक बार उसको टेस्ट ज़रूर कर लें कि वो काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है। तो उसके लिए आप देख सकते हैं कि हमारी तरबूज की फसल है और बढ़िया ये शानदार फसल है। और आप देख सकते हैं कि इतने बड़े-बड़े फल, लगभग 500 ग्राम के फल हमारे आ चुके हैं और अभी तक तो कोई हमें ऐसी समस्या इसमें fruit fly की नहीं आ रही है। मगर फिर भी ये तब चेक हो पाता है जबकि आप fruit fly trap को लगाएं ना। जब तक आप लगाते नहीं तब तक आपको समझ में नहीं आता, और जब आपका नुकसान नुकसान हो चुका होता है तब आपको फिर समझ में आता है कि आपका ये fruit fly है। तो आप इसमें देख सकते हैं ये लगभग 500 ग्राम से लेकर एक के जी तक के हमारे फल आ चुके हैं तरबूज की। सबसे बड़ी समस्या इसमें है लीफ माइनर की। तो आप देख सकते हैं कि ये लीफ माइनर की समस्या है और कंट्रोल तो है। आप देख सकते हैं कि जो उसमें लीफ माइनर के लार्वा थे वो अब मर चुके हैं, मगर उसके जो निशान है वो अभी भी बाकी हैं। खेत हमारा दिख रहा है, ये इस पर टमाटर की फसल हमारी लगाई थी हमने, और लास्ट में जब इसमें लीफ माइनर काफ़ी आ गया तो फिर उसको उखाड़ के हमने फेंक दी।
ठीक है। तो होता क्या है कि जब हमारी पुरानी फसल होती है, जब वो हम उसको निकालते हैं तो उसके जो कीड़े हैं, चाहे वो आपका लीफ माइनर हो या और भी कोई कीड़े होते हैं, तो उनके जो पतंग होते हैं ना, वो हमारी जब नई फसल हम उसके साइड में लगाते हैं, ठीक है, तो वहाँ पर जाके वो अटैक करते हैं। उनकी अपनी एक जीवन पद्धति है, वो वैसा विचरण करते हैं जैसा उनको ऊपर वाले ने उनको बनाया हुआ है। तो वो क्या काम करते हैं कि पुरानी फसल को छोड़ के हमारी नई फसल पर अटैक करते हैं। तो आप जब भी पुरानी फसल उखाड़ के फेंकते हैं तो उसके साइड में कम से कम पंद्रह दिन का गैप दें, इसके बाद ही नई फसल लगाएं। तो ये हमने लगाया हुआ था दो दिन पहले। तो ये देखिए, ये देखिए आप ऊपर ही देखें, एक मक्खी तो वहाँ ऊपर ही पड़ी हुई मरी हुई है, ठीक है। तो आप इसके अंदर आप देखते हैं तो हमने देखिए इसके अंदर आप देखेंगे अच्छे से तो आपको ये मक्खियाँ मरी हुई नज़र आएंगी इसमें ये। तो इसका मतलब ये हुआ दोस्तों कि यदि हम अपने fruit fly trap को हमारे खेत पर कद्दू वर्गीय सब्जियों पर अगर हम लगाते हैं तो हमें ये इसका लाभ, उसका बेनिफिट हमें मिलेगा कि हमारी जो fruit fly हैं वो इसमें trap हो जाएंगी और हमारी फसल सुरक्षित हो पाएगी। तो कल शाम को ही हमने इसका रिजल्ट देख चुका था और इसके बाद फिर हमने देखिए ये हमने ये फिर फिर से इसमें लगाई है सारे खेत पर, ठीक है। लगभग ये हमने, क्योंकि हमारे fruit fly हमें कम समझ में आ रही थी, इसलिए हमने जो है इसमें आठ से दस जो है fruit fly trap हमने लगाया हुआ है। तो जैसा कि आप देखते हैं दोस्तों कि यदि आप fruit fly trap का इस्तेमाल करते हैं तो आपकी जो मक्खियां हैं, फल मक्खियां हैं, वो इसमें से जो है trap हो जाती हैं और आपकी फसल सुरक्षित रह जाती है। दोस्तों कद्दू वर्गीय फसलों में आपको फल लगने के बाद सबसे बड़ी समस्या यही आती है। तो देखा दोस्तों आपने इस वीडियो में कि हमने जो fruit fly trap लगाई थी वो कितनी कारगर है। दोस्तों कद्दू वर्गीय फसलों के लिए fruit fly trap जो है बहुत कारगर चीज़ है और fruit fly को यदि आप दवाइयों में मारने जाएंगे ना तो बहुत पैसे लग जाएंगे आपको। आप समझ लें इस बात को, आप कंट्रोल नहीं कर पाएंगे उसको, क्योंकि वो एक उड़ने वाला जीव है। आप उड़ने वाले जीव को आप कैसे कंट्रोल कर पाएंगे बताइए आप मेरे को। हाँ, जो कीड़े पत्तियों के नीचे छुपे रहते हैं उनमें जब दवाई आप स्प्रे करते हैं तो वहीं के वहीं वो मर जाते हैं। लेकिन आपने यहाँ दवाई स्प्रे की, उसकी गंध आई और वो जो मक्खी हैं वो उड़कर कहीं और चली जाती हैं, फिर उसकी स्मेल कम हुई और फिर वो आके आपके फलों पर फिर अटैक कर देती हैं। तो जो उड़ने वाला जीव है उसको आप कैसे कंट्रोल कर पाएँ, तो उसको कंट्रोल करने के लिए वही एक मेथड है, उसको थोड़ा सा लोभ देकर उसको हम trap कर सकें, पकड़ सकें। हमारी नर मक्खियाँ होती हैं वो साथी की गंध महसूस होती है और वो उसकी तरफ आकर्षित होती है और फिर वो अंदर ही मर जाती है। दोस्तों ये वीडियो कैसा लगा आपको, ये जानकारी कैसे लगी, यदि आपको अच्छा लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल यदि अपना है तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। चलिए दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक नमस्कार, जय हिंद, जय किसान, जय जवान।